हाई दोस्तों मैं फिर आ गया हूँ पार्ट चार कहानी लेकर आप लोगों के बीच तो चलिए बिना देर किये ही शुरू करते हैं विक्रम और बेताल की कहानी शुरू करने से पहले हमारे वीडियो को लाइक और शेर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं सत्रह कौन अधिक साहसी चंदशेकर नगर में रत्नदत नाम का एक सेट रहता था उसके एक लड़की थी उसका नाम था उन्मादिनी जब वह बड़ी हुई तो रत्नदत ने राजा के पास जाकर कहा कि आप चाहें तो उससे ब्याह कर लीजिए राजा ने राजा के सेनापती बलभदर से उसका विवाह कर दिया वे दोनों अच्छी तरह से रहने लगे एक दिन राजा की सवारी उस रास्ते से निकली उस समय उन्मादिनी अपने कोटे पर खड़ी थी राजा की उस पर निगाह पड़ी तो वह उस पर मोहित हो गया उसने पता गया उसे राजा की बैचेनी मालूम हुई उसने कहा स्वामी उन्मादिनी को आप ले लीजिये राजा ने गुस्सा होकर कहा क्या मैं आधर्मी हूँ जो पराइस्त्री को ले लून राजा को इतनी व्याकुलता हुई कि वह कुछ दिन में मर गया सेनापती ने अपने गुर और उसमें जाकर भस्म हो गई इतना कहकर बेताल ने पूछा राजन बताओ सेनापती और राजा में कौन अधिक साहसी था राजा ने कहा राजा अधिक साहसी था क्योंकि उसने राजधर्म पर ड्रिल रहने के लिए उन्मादिनी को उसके पती के कहने पर भी स्वीकार नही किया और अपने प्रानों को त्याग दिया सेनापती कुलीन सेवक था अपने स्वामी की भलाय में उसका प्रान देना अच्रज की बात नहीं असली काम तो राजा ने किया कि प्रान छोड़ कर भी राजधर्म नहीं चोड़ा राजा का यह उत्तर सुनकर बेताल फिर लटका, राजा उसे पुना पकड़ कर लाया और तब उसने ये कहानी सुनाई, अठारह, विद्या क्यों नश्ट हो गई, उज्जेन नगरी में महासे नाम का राजा राज करता था, उसके राज्य में वासुदेव शर्मा नाम का एक ब्राह्मन रहता था, जिसके गुनाकर न पूछा तो उसने सब बता दिया, योगी ने कहा, लो, पहले कुछ खालो, गुनाकर ने जवाब दिया, मैं ब्राह्मन का बेटा हूँ, आपकी भिक्षा कैसे खा सकता हूँ, इतना सुनकर योगी ने सिद्धी को याद किया, वहाई, योगी ने उससे आफभगत करने को कहा सिद्धी ने एक सोने का महल बनवाया और बुनाकार उसमें रात को अच्छी तरह से रहा, सबेरे उटते ही उसने देखा कि महल आदी कुछ भी नहीं है, उसने योगी से कहा, महाराज, उस त्री के बिना अब मैं नहीं रह सकता, योगी ने कहा, वो, तुम्हें एक विद्य प्राप्त करने से मिलेगी और वह विद्या जल के अंदर खड़े होकर मंत्र जपने से मिलेगी, लेकिन जब वह लड़की तुम्हें मेरी सिद्धी से मिल सकती है, तो तुम विद्या प्राप्त करके क्या करोगे, गुनाकर ने कहा, नहीं, मैं स्वयम वैसा करूंगा, तुम अगनी में प्रवेश कर जाना। बुनाकर जब करने लगा। जब वह माया से एकदम मुहित हो गया तो देखता क्या है कि वह किसी ब्रह्मन के बेटे के रूप में पैदा हुआ है। उसका ब्याह हो गया, उसके बाल बच्चे भी हो गये। वह अपने जन्म की बात भू बुनाकर ने सोचा कि मेरे मरने पर ये सब भी मर जाएंगे और पता नहीं कि योगी की बात सच हो या नहो। इस तरह सोचता हुआ वहाग में घुसा तो आग थंडी हो गई और माया भी शांत हो गई। बुनाकर चकित होकर योगी के पास आया और उसे सारा हाल बता जालूम होता है कि तुम्हारे करने में कोई कसर रह गई। योगी ने स्वयम सिद्धी की याद की परवह नहीं आई। इस तरह योगी और बुनाकर दोनों की विद्या नश्ट हो गई। इतनी कथा कहकर बेताल ने पूछा राजन ये बताओ कि दोनों की विद्या क्यों न राजा का उत्तर सुनकर बेताल फिर पेड़ पर जालक का। राजा वहा गया और उसे लेकर चला तो उसने ये कहानी सुनाई। अगर मेरी आगया से और किसी से भी इसके पुत्र पैदा हो जाएगा तो मुझे सद्गती मिल जाएगी। इस बढ़ के पिल के नीचे अशर्फिया गड़ी हैं सोले लेना और मेरे प्रान निकलने पर मेरा क्रिया कर्म करके तुम अपनी बेटी के साथ अपने नगर में चली जाना। इतना कहकर चोर मर गया। हिरन्यवती ने जमीन खोद कर अशर्फिया निकली चोर का क्रिया कर्म किया और अपने नगर में लोट आई। उसी नगर में वसुदत नाम का एक गुरू था जिसके मनस्वामी नाम का शिश्य था। वह शिश्य एक वेश्या से प्रेम करता था। वेश्या उससे पाँचसौ अशर्फिया मानती थी। वह कहां से लाकर देता। संयोग से धनवती ने मनस्वामी को देखा और वह उसे चाहने लगी। उसने अपनी दासी को उसके पास भेजा। मनस्वामी ने कहा कि मुझे 500 अशर्फिया मिल जाएं तो मैं एक रात धनवती के साथ रह सकता हूँ। हिरुन्यवती राजी हो गई, उसने मनस्वामी को 500 अशर्फिया दे दी, बाद में धनवती के एक पुत्र उत्पन हुआ। उसी रात शिवाजी ने सपने में उन्हें दर्शन दे कर कहा, तुम इस बालक को हजार अशर्फियों के साथ राजा के महल के दर्वाजे पर रखाओ। मा बेटी ने ऐसा ही किया. उधर शिवाजी ने राजा को सपने में दर्शन दे कर कहा, तुम्हारे द्वार पर किसी ने धन के साथ लड़का रख दिया है, उसे ग्रहन करो. राजा ने अपने नौकरों को भेज कर बालक और अशर्फियों को मंगा लिया. बालक का नाम उसने और पिंड़दान किया तो उसमें से तीन हाथ एक साथ निकले. चंद्रप्रब ने चकित होकर ब्राहमनों से पूछा कि किसको पिंड़ दून. उन्होंने कहा, लोहे की कील वाला चोर का हाथ है, पवित्री वाला ब्राहमन का है और अन्दूठी वाला राजा का. आप तैकर के लिए पैसे से खरीदा हुआ था. राजा भी उसका पिता नहीं हो सकता क्योंकि उसे बालक को पालने के लिए धन मिल गया था. इसलिए चोर ही पिंड का अधिकारी है. इतना सुनकर बेताल फिर पेड़ पर जालटका और राजा को वहाँ जाकर उसे लाना पड़ा. रास् कर वह एक पेड़ की चाया में लेटा कि उसे एक रिशी कन्या दिखाए दी. उसे देखकर राजा उस पर मोहित हो गया. थोड़ी देर में रिशी स्वयम आ गये. रिशी ने पूछा तुम यहां कैसे आये हो? राजा ने कहा मैं शिकार खेलने आया हूँ. रिशी बोले कर चला तो रास्ते में एक भयन कर राक्षस मिला. बोला, मैं तुम्हारी रानी को खाऊंगा. अगर चाहते हो कि वह बच जाए तो साथ दिन के भीतर एक ऐसे ब्राहमन पुत्र का बलेदान करू, जो अपनी इच्छा से अपने को दे और उसके माता-पिता उसे मारते समय उ और उसे कीमती गहने पहना कर नगर-णगर और गाव-गाव घुमवाया. ये कहलवा दिया कि जो कोई साथ बरस का ब्राहमन का बालक अपने को बलेदान के लिए देगा और बलेदान के समय उसके मावबाप उसके हाथ पैर पकड़ेंगे, उसी को यह हमूरती और सो गाव मि गया, उसने मावबाप से कहा, आपको बहुत से पुत्र मिल जाएंगे. मेरे शरीर से राजा की भलाए होगी और आपकी गरीबी मिल जाएगी. मावबाप ने मना किया, पर बालक ने हट करके उन्हें राजी कर लिया. मावबाप बालक को लेकर राजा के पास गए. राजा उन्हें लेकर राक्षस के पास गया. राक्षस के सामने मावबाप ने बालक के हाथ पैर पकड़े और राजा उसे तलवार से मारने को हुआ. उसी समय बालक बड़े जोर से हस पड़ा. इतना कहकर बेताल बोला, हे राजन, ये बताओ कि वो बालक क्यों हसा. राजा ने कोई भी बालक के साथ न था. माव बाप हाथ पकड़े हुए थे, राजा तलवार लिए खड़ा था और राक्षस भाक्षक हो रहा था. ब्राह्मन का लड़का परोपकार के लिए अपना शरीर दे रहा था. इसी हर्ष से और अच्रच से वह हसा. इतना सुनकर बेताल इंतर साहुकार रहता था. अर्थदत के अनन्दमंजरी नाम की एक सुन्दर कन्या थी. उसका विवाह साहुकार ने एक धनी साहुकार के पुत्र मनिवर्मा के साथ कर दिया. मनिवर्मा पतनी को बहुत चाहता था. पर पतनी उसे प्यार नहीं करती थी. एक बार मनिवर्मा कहीं पीछे अनन्दमंजरी की राज पुरोहित की लड़के कमलाकर पर निगाह पड़ी तो वह उसे चाहने लगी। कमलाकर आया और उसने अनन्दमंजरी को देखा, वह बिताब होकर मिलने के लिए दोणा, मारे खुशी के अनन्दमंजरी के हृदय की गती रुप गई और वह मर गई। कि इन तीनों में सबसे ज्यादा विराग में अन्दा कौन था। राजा ने कहा, मेरे विचार में मनिवर्मा था, क्योंकि वह अपनी पतनी को पराये आदमी को प्यार करते देखकर भी शोक से मर गया। अनन्दमंजरी और कमलकर तो अचानक मिलने की खुशी से मरे। उसमें अच्रच की कोई बात नहीं थी। राजा का ये जवाब सुनकर अब बेताल फिर पेर पर जालटका और राजा को वापस जाकर उसे लाना पढ़ा। रास्ते में बेताल ने फिर एक कहानी कही। कुछ समय बाद वे विद्या सीखा कर मिले। एक ने कहा मैंने ऐसी विद्या सीखी है कि मैं मरे हुए प्रानी की हड़ियों पर मास चड़ा सकता हूँ। दूसरे ने कहा मैं उसके खाल और बाल पैदा कर सकता हूँ। तीसरे ने कहा, मैं उसके सारे अन बना सकता हूँ, चोथा बोला, मैं उसमें जान डाल सकता हूँ, फिर वे अपनी विद्या की परीक्षा लेने जंगल में गए, वहाँ उन्हें एक मरे शेर की हड़िया मिली, उन्होंने उसे बिना पहचाने ही उठा लिया, एक ने मास डाला दूसरे ने खाल और बल पैदा किये, तीसरे ने सारे अन बनाए और चोथे ने उसमें परान डाल दिये, शेर जीवित हो उठा और सब को खा गया, ये कथा सुना कर बेताल बोला, हे राजा, बताओ कि उन चारों में शेर बनाने का अपराद किस ने किया, राजा ने कहा, ज योगी पहले रोया क्यों फिर हसा क्यों, कलिंग देश में शोभावती नाम का एक नगर है, उसमें राजा प्रदियुम्न राज करता था, उसी नगरी में एक ब्राहमन रहता था, जिसके देवसोमा नाम का बड़ा ही योग्य पुत्र था, जब देवसोमा सोलह बरस का जब लोग उसे लेकर शमशान में पहुचे तो रोने पीटने की आवाज सुनकर एक योगी अपनी कुटिया में से निकल कर आया, पहले तो वह खूब जोर से रोया, फिर खूब हसा, फिर योग बल से अपना शरीर छोड़कर उस लड़के के शरीर में गुज़ गया, लड राजा ने कहा, इसमें क्या बात है, वह रोया इसलिए कि जिस शरीर को उसके माबापने पाला पोसा और जिससे उसने बहुत सी शिक्षाय प्राप्त की, उसे छोड़ रहा था, हसा इसलिए कि वह नए शरीर में प्रवेश करके और अधिक सिद्धियां प्राप्त कर सकेगा राजा का ये जवाब सुनकर बेताल फिर पेड़ पर जा लटका, राजा जाकर उसे लाया तो रास्ते में बेताल ने कहा, हे राजन, मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि बिना जरासा भी हैरान हुए तुम मेरे सवालों का जवाब देते रहे हो और बार बार आने जान की लड़की थी, उसके लवन्यवती नाम की एक कन्या थी, जब वह विवाह के योग्य हुई तो राजा के भाई बंधों ने उसका राज्य छीन लिया और उसे देश निकाला दे दिया, राजा रानी और कन्या को साथ लेकर मालव देश को चल दिया, रात को वे एक वन में ठहरे, पहले दिन चल कर भीलो की नगरी में पहुँचे, राजा ने रानी और बेटी से कहा कि तुम लोग वन में छिप जाओ, नहीं तो भील तुम्हें परेशान करेंगे, वे दोनों वन में चली गई, इसके बाद भीलो ने राजा पर हमला किया, राजा ने मुकाबला कि पर अंत में वह मारा गया, भील चले गए, उसके जाने पर रानी और बेटी जंगल से निकल कर आई और राजा को मरा देखकर बढ़ी दुख, खी हुई, वे दोनों शोग करती हुई एक तालाब के किनारे पहुँची, उसी समय वहाँ चंडर सिन नाम का साहुकार अपने ल साहुकार विवाह नहीं करना चाहता था, पर बेटे के बहुत कहने पर राजी हो गया, थोड़ा आगे बढ़ते ही उन्हें दोनों स्त्रिया दिखाए दी, साहुकार ने पूछा, तुम कौन हो, रानी ने सारा हाल कह सुनाया, साहुकार उन्हें अपने घर ले गया, संयोग बेताल बोला, राजन, बताए, मा बिटी के जो बच्चे हुए, उनका आपस में क्या रिष्टा हुआ? ये सवाल सुनकर राजा बड़े चक्कर में पड़ा. उसने बहुत सोचा, पर जवाब न सूच पड़ा. इसलिए वह चुपचाप चलता रहा. बेताल ये देखकर बोला राजन, कोई बात नहीं है. मैं तुम्हारे धीरज और पराक्रम से खुश हूँ. मैं अब इस मुर्दे से निकला जाता हूँ. तुम इसे योगी के पास ले जाओ. जब वह तुम्हें इस मुर्दे को सिर जुका कर प्रणाम करने को कहे तो तुम कह देना की पहले आप करके दिखाओ. जब वह सिर जुका कर बतावे तो तुम उसका सिर काट लेना. उसका बलिदान करके तुम सारी प्रित्वी के राजा बन जाओगे. सिर नहीं काटा तो वह तुम्हारी बली देकर सिद्धी प्राप्त करेगा. इतना कहकर बेताल चला गया और राजा मुर्दे को लेकर योगी के पास आया. 25. अंतिम कहानी. राजा मुर्दे को लेकर योगी के पास आया. योगी राजा को और मुर्दे को देखकर बहुत प्रसन हुआ. बोला, हे राजन, तुमने ये कठिन काम करके मेरे साथ बड़ा उपकार किया है. तुम सच्छमुच सारे राजाओं राजा को बेताल की बात याद आ गई. उसने कहा, मैं राजा हूँ, मैंने कभी किसी को सिर नहीं जुकाया. आप पहले सिर जुका कर बता दीजिए. योगी ने जैसे ही सिर जुकाया, राजा ने तलवार से उसका सिर कार दिया. बेताल बड़ा खुश हुआ. बोला, राजन ये योगी विद्याधरों का स्वामी बनना चाहता था. अब तुम बनोगे. मैंने तुम्हें बहुत हैरान किया है. तुम जो चाहो सो मांग लो. राजा ने कहा, अगर आप मुझसे खुश है तो मेरी प्रार्थना है कि आपने जो 24 कहानिया सुनाई, वे और 25 ये सारे संसा में प्रसिध हो जाएं और लोग इन्हें आदर से पढ़े. बेताल ने कहा, ऐसा ही होगा. ये कथाएं, बेताल 25 के नाम से मशहूर होंगी और जो इन्हें पढ़ेंगे, उनके पाप दूर हो जाएंगे. ये कहकर बेताल चला गया. उसके जाने के बाद शिवाजी ने प्रक शांसे नगर में आ गया. कुछ ही दिनों में वह सारी प्रित्वी का राजा बन गया और बहुत समय तक आनंग से राजे करते हुए अंत्मे भगवान में समा गया. नमसकार दोस्तों, आज की कहाणी यही पर समाप्त होती है. अगले दिन फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ. तो यह वीडियो आज यही पर समाप्त होती है. हमारे वीडियो को लाइक शेर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ऐसे नई नई कहानी और वीडियो देखने के लिए जुड़े रहे हमसे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए